UFT news 24 से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
नमस्कार UFT news 24 में आपका स्वागत है। रुख करते हैं खास खबर की ओर। बदायूं जिले के बगरैन चौकी के प्रभारी राहुल सिसोदिया ने अपने साथियों संग मोटरसाइकिल पर सवार लोगों की गन पॉइंट पर ली तलाशी, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर हुआ वायरल।
यूपी के बदायूं में लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति बेहद खराब हो गई है, लेकिन पुलिस का जो चेहरा यहां देखने को मिला वो इससे पहले शायद ही कहीं देखा गया हो। बदायूं जिले के बगैरन चौकी के प्रभारी राहुल सिसोदिया अपने साथियों संग मोटरसाइकिल सवार लोगों की गन पॉइंट पर तलाशी लेते हुए कैमरे में कैद हो गए और इसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। अब इन सब के बाद सवाल ये उठता है कि क्या एनकाउंटर के लिए चर्चित यूपी पुलिस अब गन पॉइंट पर आम जनता की तलाशी लेगी? इस बारे में जब चौकी इंचार्ज से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि मुझे वरिष्ठ अधिकारियों ने निर्देश दिया था कि किसी संदिग्ध की तलाशी लेने के दौरान पूरी सतर्कता बरतें। इसी वजह से कुछ संदिग्ध बाइक सवार लोगों की गन पॉइंट पर तलाशी ली गई है। इस वीडियो में स्पष्ट सुनाई दे रहा है कि पुलिस बोल रही है कि निर्देशों का पालन नहीं करोगे तो गोली लग जाएगी। पुलिस अधिकारी बाइक सवारों को चेतावनी दे रहे हैं कि वे अपना हाथ ऊपर रखें और हिले नहीं। सिसोदिया ने कहा कि उन्हें गोपनीय सूचना मिली थी कि कुछ वांछित अपराधी वहां से जाने वाले हैं, इसलिए ये तलाशी अभियान चलाया गया है। इस बारे में जब बदायूं के एसएसपी अशोक कुमार त्रिपाठी से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि गन पॉइंट पर किसी संदिग्ध की तलाशी लेना पुलिस ट्रेनिंग का अहम हिस्सा होता है। उन्होंने जानकारी दी कि हमारे अधिकारी ने जो किया वो कुछ भी गलत नहीं है, वो किसी को प्रताड़ित नहीं कर रहे थे बल्कि अपनी ड्यूटी कर रहे थे। हमने कई घटनाओं को देखा है जिसमें अपराधियों ने खुद को घिरा पाकर पुलिस पर अचानक फायरिंग शुरू कर दी और इस मामले में सिसोदिया ने कहा कि उनके पास पुख्ता जानकारी थी कि कुछ अपराधी बाइक पर वहां से गुजर सकते हैं, इसलिए ये तलाशी ली गई है। इस खबर में बड़ा सवाल ये उठता है कि क्या गन पॉइंट पर तलाशी लेना पुलिस की जांच का हिस्सा होता है या नहीं।
इस खबर में अभी के लिए इतना ही। नमस्कार।